सभी anganwadi बहनों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि 21 तारीख से लेकर 27 तारीख के बीच स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है। तो आज है 21 तारीख, यानी स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम का आज पहला दिन है। तो आज से आप सभी anganwadi बहनों को poshan tracker ऐप में जो भी बच्चे हैं उनका यहाँ पे जीएमडी यानी growthmonitoring किया जाना है। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं और साथ ही साथ poshan tracker ऐप में कई सारी प्रॉब्लम चल रही है उसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। आज की ये वीडियो आप सभी anganwadi बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि आज हो गया 21 तारीख, तो आज से आप सभी anganwadi बहनों को जितने भी बच्चे हैं, यानी कि आपके anganwadi केंद्र के जितने भी बच्चे हैं उनका growthmonitoring तो करना ही है। साथ ही साथ जो गैर बेनिफिशरी बच्चे हैं यानी जो गैर लाभार्थी बच्चे हैं उनका यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल देख सकते हैं कि poshan tracker ऐप में 12.5 का जो अपडेट आ जाना चाहिए वो अब तक अपडेट नहीं आया हुआ है, जिसके कारण ये आप लोग जो ऑप्शन देख रहे हैं नॉन बेनिफिशरी वाला, ये ऑप्शन नहीं खुल रहा है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा अभी वेट कर लेना है। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। चलिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं जो anganwadi केंद्र के बच्चे हैं उनका यहाँ पे growthmonitoring कैसे करना है। जैसे कि जीरो से लेकर छः वर्ष के जितने भी बच्चे हैं उनका यहाँ पे growthmonitoring आपको आज से शुरू कर देना है। और आप सभी को बताते चले, जैसे कि यहाँ पे जो गर्भवती महिला स्तनपान कराने वाले बच्चे हैं जिनको हम लोग टीएचआर देते हैं, तो उनमें भी कई सारी प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि जो जिनका आधार हम लोग वेरीफाई किए हैं उनका आधार वेरीफाई अभी प्रोसेसिंग ही दिखा रहा है, कोई भी जो आगे का प्रोसेस है वो नहीं दिखा पा रहा है। तो इसके लिए अभी आप लोग को क्या करना है कि अभी आप लोग को थोड़ा सा वेट करना है। जब तक 12.5 का अपडेट नहीं आ जाता है तब तक आप लोग को ये जो प्रॉब्लम है वो आप लोग को ऐसे ही देखने को मिलेगी। 12.5 का जो अपडेट आएगा उसमें आप लोग की ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी। चलिए अब हम बात करते हैं कि जीरो से छः वर्ष के बच्चों का growthmonitoring कैसे करना है। तो चलिए यहाँ पर हम किसी एक बच्चे का जो growthmonitoring है वो करके देख रहे हैं कि क्या दिखा रहा है। चलिए किसी एक बच्चे का हम यहाँ पे growthmonitoring कर रहे हैं। जैसे कि जीरो से लेकर छः माह वाले बच्चे की growthmonitoring करेंगे, उसके थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे विकास की growthmonitoring पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आज है 21 मार्च, तो आज से ही आप सभी को ये कार्य करना है। और यहाँ पे आप लोग जिस बच्चे का हाइट और वेट डाल रहे हैं उसका यहाँ पे रियल हाइट और वेट डालना है। यानी आज के दिन से ही आप लोगों को शुरुआत कर देनी है, बच्चों की हाइट वगैरह माप के ही आपको यहाँ पे डालनी है, जिससे कि जो बच्चे हैं उनका सर्टिफिकेट प्राप्त हो सके कि कौन सा बच्चा कुपोषित है, अति कुपोषित है, इसके बारे में यहाँ से जो सर्टिफिकेट है वो प्राप्त हो सके। तो आप लोगों को मेजरमेंट करने के बाद ही यहाँ पे हाइट और वेट डालना है। चलिए यहाँ पे एक बच्चे का हाइट और वेट डाल के आपको दिखा देते हैं कि क्या दिखा रहा है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बच्चे का हमने रियल हाइट और वेट यहाँ पे डाल दिया है। डालने के बाद हम अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबमिट कर देंगे। जैसे ही आप लोग यहाँ पे सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया, इस प्रकार का मैसेज आपको दिखाएगा। और उसके बाद आपको हाइट वेट डालने के बाद यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक कर देना है। इस एरो वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बच्चे का हेल्थ स्टेटस है वो क्या दिखा रहा है। इस प्रकार से आप लोगों को देख लेना है और यहाँ पे आज का डेट यहाँ पे दिखा रहा है। अभी यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि कोई भी सर्टिफिकेट वगैरह प्राप्त करने का कोई ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। तो अभी अपडेट आना बाकी है। अभी 12.5 का अपडेट जब आएगा तो उसमें आप लोगों को और भी नए नए ऑप्शन जोड़े जाएंगे, जिसमें कि आप लोगों को सर्टिफिकेट प्राप्त कैसे करना है। फिलहाल हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी थी वो हमने दे दी है। यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जो नॉन बेनिफिशरी वाला ऑप्शन है वो भी नहीं खुल रहा है। तो आज शाम तक हो सकता है कि 12.5 का ऑप्शन आ जाए। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है उसमें जो भी नया बदलाव आएगा हम आपको अपने इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। वीडियो आज की आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में आप बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।